ओम नमः शिवाय। आइए सुनते हैं महाशिवरात्रि कब है, पूजन विधि, इस दिन क्या करें क्या ना करें। शास्त्रों के अनुसार महाशिवरात्रि के दिन भगवान शिव और माता पार्वती का विवाह हुआ था और इस दिन शिव पार्वती की पूजा करने, व्रत करने का विधान होता है। माना जाता है कि शिव जी को चंदन आदि से पूजन अर्चन करके बेल पत्र चढ़ाना चाहिए और इससे मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। इस साल महाशिवरात्रि 1 मार्च को है। आपको बताते हैं कि महाशिवरात्रि का पूजा मुहूर्त क्या है, व्रत कैसे करें, शिव की पूजा अर्चन कैसे करें जिससे आपकी मनोकामनाएं पूर्ण हों और भगवान शिव प्रसन्न हों। महाशिवरात्रि 1 मार्च को सुबह तीन बजकर सोलह मिनट से 2 मार्च को सुबह 10 बजे तक रहेगी। पूजन अर्चन के लिए पहला मुहूर्त ग्यारह बजकर सैतालीस मिनट से बारह बजकर चौंतीस मिनट तक और शाम छः बजकर इक्कीस मिनट से रात्रि नौ बजकर सत्ताईस मिनट तक है। इन मुहूर्त के अनुरूप आप कभी भी भगवान शिव की उपासना कर सकते हैं। अब आपको बताते हैं कि महाशिवरात्रि को पूजन अर्चन कैसे करें जिससे भगवान शिव प्रसन्न हो जाएं। सबसे पहले शिवलिंग पर जल अर्पित करें, उसके बाद चंदन का लेप लगाएं, पुष्प आदि अर्पित करें, बेलपत्र शिवलिंग को अर्पित करें, दीपक कपूर जलाएं, ओम नमः शिवाय के मंत्र का जाप करें। गोबर के कंडों की अग्नि जलाकर तिल चावल इस अग्नि में डालकर हवन करें। पूजन के बाद ध्यान करें और भगवान शिव के मंत्रों का जाप करें। इस दिन महामृत्युंजय मंत्र और शिव के पंचाक्षर मंत्र ओम नमः शिवाय का जाप करना चाहिए।
महाशिवरात्रि के दिन व्रत करें। सुबह जल्दी उठकर स्नान करें और साफ सुथरे कपड़े पहनें। शुभ काल में मंदिर जाकर महादेव को जल और दूध अर्पण करें। इस दिन शिव जी का ध्यान कर ओम नमः शिवाय का जाप करें। इस दिन भोजन ग्रहण नहीं करते हैं, इसलिए अगर आपने व्रत किया है तो सिर्फ दूध और केले का सेवन कर सकते हैं और अगर हो सके तो पूरा दिन सिर्फ फल खाएं और दूसरे दिन व्रत तोड़ें। अगर आप से नहीं हो पा रहा है तो एक समय आप भोजन कर सकते हैं। महाशिवरात्रि के दिन मांस या मदिरा नहीं लेना चाहिए। महाशिवरात्रि के दिन देर तक सोना नहीं चाहिए। महाशिवरात्रि के दिन दाल, चावल या गेहूं से बने नहीं खाएं। इस दिन आप सिर्फ फल, दूध, चाय और कॉफी ले सकते हैं। अगर आप शिव जी को प्रसन्न करना चाहते हैं तो इस दिन काले कपड़े नहीं पहने। कहा जाता है कि इस दिन भगवान शिव जी को चढ़ाया हुआ प्रसाद नहीं खाना चाहिए। मान्यता है कि जो भी जातक महाशिवरात्रि का व्रत रखते हैं उन्हें नरक से मुक्ति मिलती है। इस व्रत के करने मात्र से ही सभी तरह के पापों से मुक्ति मिलती है और आत्मा की शुद्धि होती है। ऐसी भी मान्यता है कि इस दिन जहाँ जहाँ भी शिवलिंग स्थापित है उस स्थान पर भगवान शिव का स्वयं आगमन होता है। इसलिए शिव की पूजा के साथ शिवलिंग की भी विशेष आराधना करने की परंपरा है। शिव अपने भक्तों को सच्चे दिल से आशीर्वाद देते हैं। महाशिवरात्रि पर व्रत रखने से व्यवसाय में वृद्धि और नौकरी में तरक्की मिलती है। अगले दिन तिल, जौ और खीर आदि का दान देकर व्रत को समाप्त किया जाना चाहिए, जिससे महाशिवरात्रि के व्रत का पूर्ण फल प्राप्त हो सके।
प्रातःकाल स्नान करके शिवलिंग पर दूध, दही, जल, पुष्प, बेलपत्र, धतूरा और बीर आदि चढ़ाए जाने का रिवाज है। महाशिवरात्रि के दिन शिवलिंग पर गंगा जल, दूध, दही, घी, शहद, धूप दीप जलाकर मंत्र का जाप करने से जीवन की हर समस्या का समाधान हो जाता है। दिन के चारों पहर में पूजा करनी चाहिए। शिव स्तुति, शिव स्तोत्र का पाठ भी करना चाहिए। सायंकाल के वक्त भगवान की आरती करनी चाहिए। व्रत में विशेष भोजन किया जाता है।